नमस्कार सभी को। विश्व की प्रमुख खुफिया एजेंसियों से संबंधित प्रश्न आपके एग्जाम में हर बार पूछे जाते हैं, जैसे कि मोसाद, रॉ, आईएसआई किस देश की खुफिया एजेंसियां हैं। तो आज की इस वीडियो में आप विश्व के प्रमुख देशों की खुफिया एजेंसियां देखेंगे जो कि इम्पोर्टेंट हैं। वैसे तो ये सभी महत्वपूर्ण हैं, लेकिन आपको जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगे उसको आप नोट डाउन करके रख लीजिए, क्योंकि एग्जाम में ये प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो पहला है, भारत की गुप्तचर संस्था का क्या नाम है? तो भारत में मुख्य रूप से तीन गुप्तचर संस्था हैं। पहली है आईबी यानी इंटेलिजेंस ब्यूरो, सेकंड है CBI central bureau of investigation, और तीसरी है आपकी raw research and analysis wing. तो नेक्स्ट है, अमेरिका की गुप्तचर संस्था का क्या नाम है? अमेरिका में मुख्य रूप से दो गुप्तचर एजेंसी हैं, जो पहली है सीआईए सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी और सेकंड है FBI federal bureau of investigation. तो नेक्स्ट है, केन्या की गुप्तचर संस्था का क्या नाम है? तो केन्या की गुप्तचर संस्था का नाम एनएसआईएस है, जो कि राष्ट्रीय सुरक्षा खुफिया सेवा। तो इनकी फुल फॉर्म भी आप याद रखें, जो कि पूछ ली जाती हैं। नेक्स्ट है, पाकिस्तान की गुप्तचर संस्था का क्या नाम है? तो इसका है आईएसआई, जो कि इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस। नेक्स्ट है, दक्षिण अफ्रीका की गुप्तचर संस्था का क्या नाम है? तो इसका है बॉस यानी bureau of state security. Important है, लिख लीजिए। आईएसआई भी लिख लीजिए। तो नेक्स्ट है, चीन की गुप्तचर संस्था का क्या नाम है? तो चीन की है central intelligence liaison department. Next है, ऑस्ट्रेलिया की गुप्तचर संस्था का क्या नाम है? तो ऑस्ट्रेलिया की है Australian security and intelligence organisation. तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रूस की गुप्तचर संस्था का क्या नाम है? रूस की दो मुख्य रूप से गुप्तचर संस्था हैं, पहली है केजीबी और दूसरी है जीआरयू। नेक्स्ट है, यूनाइटेड किंगडम यानी इंग्लैंड की गुप्तचर संस्था का क्या नाम है? इंग्लैंड में भी मुख्य रूप से तीन गुप्तचर संस्था हैं, जो पहली है स्पेशल ब्रांच यानी एसबी, सेकंड है मिलिट्री इंटेलिजेंस जो एमआई, और नेक्स्ट है जॉइंट इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन जो कि जीओ। नेक्स्ट है, इजराइल की गुप्तचर संस्था का क्या नाम है? तो इजराइल की है मोसाद, और ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, इसको नोट डाउन कर लीजिए। नेक्स्ट है, ईरान की गुप्तचर संस्था का क्या नाम है? तो ये है सावाक, ये भी पूछने लायक क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, इराक की गुप्तचर संस्था क्या है? तो इराक की है अल मुखबरात। नेक्स्ट है, मिस्र की गुप्तचर संस्था का क्या नाम है? तो ये है मुखबरात। नेक्स्ट है, सऊदी अरब की गुप्तचर संस्था का क्या नाम है? सऊदी अरब की है जनरल खुफिया प्रेसिडेंसी, जिसको जीआईपी भी कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन कर लीजिए।
तो नेक्स्ट है कनाडा की गुप्तचर संस्था का क्या नाम है? तो कनाडा की है सी एस आई एस यानी कनाडा की सुरक्षा खुफिया सेवा। तो नेक्स्ट है बेल्जियम की गुप्तचर संस्था का क्या नाम है? तो बेल्जियम की है सैन्य खुफिया और सुरक्षा सेवा। तो नेक्स्ट है ग्रीस यानी यूनान की गुप्तचर संस्था का क्या नाम है? तो यूनान की है राष्ट्रीय खुफिया सेवा। नेक्स्ट है नीदरलैंड की गुप्तचर संस्था का क्या नाम है? तो नीदरलैंड में मुख्य रूप से दो गुप्तचर सेवा हैं, ए आई वी डी और सेकंड है एम आई वी डी। तो इनकी फुल फॉर्म है ए आई वी डी की जनरल खुफिया और सुरक्षा सेवा, सेकंड है एम आई वी डी सैन्य खुफिया और सुरक्षा सेवा। आप नोट डाउन करते जाइए क्योंकि ये इंपॉर्टेंट हैं, पूछ ले जाते हैं एग्जाम में। तो नेक्स्ट है स्वीडन की गुप्तचर संस्था का क्या नाम है? तो स्वीडन की गुप्तचर संस्था का नाम है सैन्य खुफिया और सुरक्षा सेवा यानी कि मस्ट, M U S T. Next है ब्राज़ील की गुप्तचर संस्था का क्या नाम है? तो ब्राज़ील की गुप्तचर संस्था है ब्राज़ील खुफिया एजेंसी यानी ए बी आई एन. तो नेक्स्ट है पेरू की गुप्तचर संस्था का क्या नाम है? तो पेरू की गुप्तचर संस्था है राष्ट्रीय खुफिया परिषद। नेक्स्ट है जॉर्डन की गुप्तचर संस्था क्या है? तो जॉर्डन की जनरल खुफिया विभाग। नेक्स्ट है सर्बिया की गुप्तचर संस्था का क्या नाम है? तो यह है आपका सुरक्षा खुफिया एजेंसी। तो ये थी आपकी प्रमुख देशों की खुफिया एजेंसी। और आपके static GK की सीरीज में काफ़ी notes प्रोवाइड करा दिए गए हैं। आप हमारे यूट्यूब चैनल shiksha meri dost पर static GK की सीरीज में बाकी के सभी notes देख सकते हैं। तो धन्यवाद सभी को। daily GK जीएस और करंट अफेयर्स पढ़ने के लिए आप हमें जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले notes आप तक पहुंच सकें।